आइए पर हम रुपए की बात कर रहे थे और आज बड़ी गिरावट रुपए में हमने आती हुई देखी। एक बार जरा नेहा से समझा जाए हुआ क्या है इतनी बड़ी गिरावट जो रुपए में हमें आती हुई दिख रही है। नेहा बताइए आज क्या हो गया?
दीप, जैसे आपने ऑलरेडी मेंशन किया, तीन महीने के निचले स्तर पर है और ये मिड दिसंबर के बाद हमने पहली बार इसे डॉलर को तिरासी रुपए तीस पैसे के पार निकलते हुए देखा। ऑलमोस्ट 83.41 हो गया था, लग रहा था कि जो 10 नवंबर का रिकॉर्ड है वो शायद टूट भी जाएगा, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। वहां से हमने फिर से कुछ इसे अपने लॉसेस पेयर करते हुए देखा और अभी हम देख रहे हैं 83, 34, 35, 30 के ऊपर ही अपने आप को टिकाए हुए हैं। दरअसल डॉलर इंडेक्स में जो रिबाउंड आता दिखा है वो ही प्रमुख कारण है जिस वजह से हमने प्रेशर देखा। तीन हफ्ते की ऊंचाई पर डॉलर इंडेक्स है, दो महीने बाद इसकी सबसे तगड़ी साप्ताहिक आप कह सकते हैं प्रदर्शन के लिए, गेंस के लिए ये तैयार हो रहा है। अमेरिका में जो इनिशियल जॉबलेस क्लेम्स में अनएक्सपेक्टेडली गिरावट दिखी और जो मौजूदा घरों की बिक्री उम्मीद उसके जो आंकड़े मजबूत आए, इसने काफी हद तक डॉलर इंडेक्स को बल दिया। प्लस हमने देखा कि स्विस नेशनल बैंक की भी जो रेट कटौती का ऐलान हुआ, बहुत सारे हमने यहाँ पर जो बड़ी करेंसीज हैं, एशियाई करेंसीज हैं, उनको गिरते हुए देखा है। मिसाल के तौर पर यूरो पाउंड तीन हफ्ते के लो पर चले गए, येन युआन चार महीने के लोस पर है। इन सबका मिला जुला फैक्टर हमने बनते हुए देखा जिस वजह से प्रेशर आया है। लेकिन आगे का आउटलुक क्या कहता है, कई एक्सपर्ट से मैंने बात की और वो मानते हैं कि थोड़ा सा आप यहाँ पर और वीकनेस देख सकते हैं, 8360 यानी कि एक नए रिकॉर्ड लो बन सकते हैं। कुछ का मानना है कि चौरासी तक का भी लेवल दिखेगा, लेकिन वो ये भी कह रही है इलेक्शन ईयर है, रुपए का कमजोर होना और ज्यादा यहाँ से कमजोर होना और टिकना ये अब देखने वाली बात होगी। इसीलिए कई मानते हैं कि वापस से आप इसे तिरासी के नीचे मजबूत होता हुआ देखेंगे और 8270 से 8360 अब ये ब्रॉड रेंज होगी जो एटलीस्ट इलेक्शंस तक आपको रुपए में देखने को मिलेगी।
ओके, तो ये है आपके लिए रुपए की कमजोरी बढ़ने की वजह आपके सामने आती हुई दिख रही है और गिरावट आज अच्छी खासी होती दिख रही है। दीप बार बार चिंता कर रहे थे, अच्छा हुआ नेहा जी आप आ गई। <laughs> दीप सुबह भी चिंता में थे, अभी दो बजे भी जब हमने शो शुरू किया तो बोले चिंता रुपया बहुत गिर गया, फिर ढाई बजे फिर अभी बोले आज की स्टडी में रुपया बहुत गिर गया। मैंने बोला करें तो क्या करें, फिर हमने आपको बुलाया। Deep, are you feeling better now?
वो समर समर सीजन है ना सर, बहुत सारे लोग हाँ। छुट्टियों के लिए जाते हैं, यूरोप हॉलीडे वो सब जाते हैं, सबके आज बुरे हाल हो रहे होंगे ये देख के, सबके आज बुरे हाल हो रहे होंगे देख
हाँ, सबके सबके बिल फट गए एकदम। हाँ महंगे हो गए। हम्म, इसलिए मोदी जी कहते हैं इंडिया में घूमो।
इंडिया में घूमो।
हाँ, इंडिया में घूमो, बाहर जाओगे फॉरेक्स फॉरेक्स महंगी लेनी पड़ेगी। चलिए, तो ये है आपके लिए पूरा का पूरा एक्शन इस वक्त करेंसी मार्केट में आता हुआ दिख रहा है।